नमस्कार दोस्तों मैं आपका दोश्वरेंदर रावत और आप देखरो शूपर वीरू ब्लाग। हम लोग भी पेपर की त्यारी कर रहे हैं पेपरों को त्यारी करने के बाद इस तरीके से घपले वाजी हो रही है। हम लोग दोश्वरेंदर दोश्वरेंदर की त्यारी करने के बाद रहे हैं। गोसरा रोज की, रोजगारी का बोज की, अमें छुपना लावना जुल में सावा जुकी, गोसरा मन मोज की बनत बन अब कैमा बन गोतन तुमारी जूती चन्द, फिरोजगारी घेल होनु मैं जाके तुमारी पटे कित टनाटन रोजगारी घारुच, पहारमयों के गारुच मावासी गरीब की धारे चे, नौनायों का बेरोजगारे चे तो युवाओं का कहना यही है कि हम इतने सालों से तैयारी कर रहे हैं और उस तैयारी का नतीजा आप देख सकते हो क्या हो रहा है तो बहुत निरास थे कही ओने तो जो कोचिंग भी कर रहे थे लोगों ने कोचिंग छोड़ दी है कि नहीं उत्राखंड सरकार अगर ऐसे ही इस तरीके से होता रहेगा उत्राखंड में तो हम तो उमीदी नहीं कर सकते कि आने वाले टाइम पर भरतिया होंगी और हम हमारा उसमें सेलेक्शन होगा तो बहुत निरास हैं उनके अंदर जो हीन भावना है वो उत्पन होने लग गई है तो मेरा यही कहना है कि युवाओं से आप होसला बने और अपनी तयारी को करते रहें आने वाले टाइम पर इसी तरीके से होगा तो हर युवा को आगे आना होगा और इस तरीके से भरस्टाचार को रोखना होगा क्योंकि अगर युवा भरस्टाचार को नहीं रोकेगा तो ये भ्रष्टाचार ज्यादे से ज्यादे होता रहेगा और हम लोगों को एक जुठ होकर काम करना है, मेहनत कर रहे है और देखो उसका नतीज़ा क्या हो गया वीडियो में किसी का सेलेक्शन हो गया था, किसी का नहीं हुआ लेकिन जिनका हो गया वो भी आप निरास है, जिनका नहीं हुआ वो भी निरास है कारण क्या है कि धांद्री वाजी हो गई है, जो मेहनत से जिनका सेलेक्शन हो गया उनको भी ये चीज़े देखनी पड़ रही है और दोस्तों हमारी उत्राखन सरकार से यहीं मांग है कि जो भी भरती घोटाले हो रहे हैं इनकी अच्छे से जाच हो और जो आरोपी हैं उनको सजा मिले इस तरीके से उनको सजा मिले कि आगे आने वाले टाइम पे इस तरीके से घोटाले वाजी करने की उनकी हिम्मत न हो और जो भी सरकारी एफसर इसमें जुड़े हुए हैं उनकी भी जाच हो निस्पक्स जाच होनी चाहिए और वहाँ पर यह नहीं होना चाहिए कि अभी जाच होगी कल जाच होगी तो तुरंत सरकार को एक्षन लेना चा बहुत अनियमिता बरती गई है और लोगों कई ऐसे हैं कि जो अपने भाई भतिजे बाद वाले जो सिस्टम चल रहा था तो वह सिस्टम यहां पर देखने को मिल रहा है तो कहीं नुक्तिया ऐसी हुई है जिन में कोई परिक्षाय नहीं हुई और यह हमारे रिष्टेदार है वह हें कि परिक्षाय उनको क्या कर दिया गया में वहां पर नुक्ति दी गई है है तो ऐसा नहां हो और उत्राखंट में इस तरीके से बहा होताई है तो आगे आने वाले बाइसाल होगे 20-21 को बने हुई और तबसे एसे ल होता आरह है और इस टाइम पर जो युदरी कर तो लोगों को यह नहीं सोचना चाहिए आप अपनी तयारी कीजिए और सरकार इस मामले में जरूर कोई फैस्टन लेगी कि आने वाले टाइम पर इस तरीके से भ्रस्टा चारना हो और सरकार पर उमीद बनाये रखें और आने वाले टाइम पर आप लोग भी और एक जूट हो कर सबी यूवाओं को आपस में एक जूट हो कर इस चीज़ पर सोचना चाहिए कि आने वाले टाइम पर यूवाओं को इस तरीके से कोई दिकत न हो और सरकार यूवाओं के बारे में सोच रही है तो हमारी भी उमीद बनी रहेगी कि सरकार टाइम टाइम पर एक्जाम करा निश्पक्ष की जाषि हो तो से हमें खुसी होगी और 10 भी फ्रषा चार फैला रखा है है उतराकें हर परिक्शह न हो और अपना होसला बनाए रखें सरकार निश्पक्स जाज करेगी और जो जाज के रिजर्ट होगा वो हमारे सामने होगा तो तब तक के लिए नमस्कार जै हींत जै भारत जै उत्राखन आवाज चे यक निर्दयों पुराज चे श्वरोजगार नारू यूँँपुरोजगार नारू यूँपुरोजगार नाखारू चे चन जनकिया आवाज चे यक निर्दयों पुराज चे श्वरोजगार नारू यूँपुरोजगार नारू यूँपुरोजगार नाखारू मजबूर इचने में हुसरा रोच की में हुच गारी का पोज की हमें छुपना लवाना